Hello friends, welcome to smart Naukri channel. दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं सीआईएसएफ के पीएसटी और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बारे में। जी हाँ दोस्तों, आप सभी का हॉल टिकट तो आपको मिल चुका होगा ऑलरेडी, और जो एक महीना या डेढ़ महीने का जो प्रोसेस है इसका पीएसटी का, यानी फिजिकल का और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का, तो हम इसे कैसे क्लियर करें। जी हाँ दोस्तों, काफ़ी स्टूडेंट्स ने मैसेज किया, सर इसको कैसे क्लियर करें, इसके बारे में कुछ जानकारी दीजिए और एक वीडियो बनाइए। तो हमने डिसाइड किया कि चलिए हम आप सभी को इसके बारे में एक अच्छा सा वीडियो बना के सारी जानकारी दे देते हैं। तो दोस्तों, आपको कैसे पास करना है इसका फिजिकल और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, इसी के ऊपर ये पूरा वीडियो है। तो चलिए शुरुआत करते हैं पहले पैटर्न से। तो आपको पता है टोटल पोस्ट जो थे 429 पोस्ट है, यानी कि आप सभी को पता अंदाज़ा लग चुका होगा कंपटीशन बहुत टफ है। और एप्लीकेशन मोड जो ऑनलाइन था स्टार्ट जो 21 जनवरी से स्टार्ट हुआ था। अब बात करते हैं सिलेक्शन प्रोसेस के। तो सिलेक्शन प्रोसेस में आपको पता है सबसे पहले फिजिकल, फिर इसके बाद रिटन टेस्ट होगा, उसके बाद स्किल टेस्ट, उसके बाद मेडिकल। यानी कि हमारा सबसे पहला फोकस क्या है, फिजिकल पे। तो अभी फिजिकल को कैसे पास करें, तो इस फिजिकल में पहले सबसे पहले ये जानना है कि हमें क्या मांगा गया है। तो आप देख लीजिए, नॉन शेड्यूल्ड ट्राइब्स जो हैं उनके लिए हाइट और चेस्ट, जी हाँ दोस्तों, और शेड्यूल्ड ट्राइब्स के लिए भी हाइट और चेस्ट, यानी कि टोटल हमारे पास क्या है, सिर्फ और सिर्फ एक हाइट मांगा है और चेस्ट। जी हाँ दोस्तों, हाइट और चेस्ट पे ही आपको फोकस करना है। हाइट पे तो आप ज़्यादा फोकस कर सकते हैं अगर आप पुलअप्स वगैरह मारते हैं, और आपको तो पता होगा कि हाइट जो है एक निश्चित एज के बाद नहीं बढ़ती, यानी कि अगर आपकी उम्र कम एक निश्चित जैसे कि 25 या 24 के आसपास जब पहुंच जाती है तो उसके बाद जो है हमारी हाइट एक स्थिर हो जाती है, उसके बाद ज़्यादा नहीं बढ़ती। समटाइम्स ऐसे केसेस में होता है जिसमें इंक्रीज़ हो जाती है, बट हाइट का जो है मसला उसमें ज़्यादा आपको मेहनत करने की तो ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो आप हाइट की चिंता छोड़ ही दीजिए, आपकी जितनी भी हाइट है अप्रॉक्सीमेटली अगर 165 सेंटीमीटर है तो आपको कोई इशू नहीं है। तो आपने फॉर्म भरने से पहले ये रिक्वायरमेंट देखा होगा और आपको पता होगा कि आपकी हाइट 165 है, तभी आपने इस फॉर्म को अप्लाई किया होगा। तो अब बात करते हैं जिसमें हमें फोकस करना है। जी हाँ दोस्तों, बेवजह जिन चीज़ों पे हमें फोकस नहीं करना उस पर बात करके बेकार है। तो फोकस करना है हमें चेस्ट पे। जी हाँ दोस्तों, 77 सेंटीमीटर चेस्ट चाहिए और जब हम फुला लेते हैं तो 82 होना चाहिए। यानी कि ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपको पता है 77 जो सेंटीमीटर बहुत आराम से काफ़ी लोगों का ईजिली हो जाता है मेज़रमेंट। बट मेन प्रॉब्लम क्या होता है, जो ये 5 सेंटीमीटर का फुलाव है, जी हाँ, ये होना बहुत मुश्किल हो जाता है। कितने सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जिनका सिर्फ क्या है, चेस्ट अच्छा है लेकिन वो फुलाव नहीं आता। जब वो सांस अंदर भरते हैं हम लोग और एक लंबी सांस छोड़ते हैं तो उसके बीच में जो गैप होता है वो फाइव सेंटीमीटर का होना चाहिए, यानी कि आपको फुलाव जो है फाइव सेंटीमीटर होना चाहिए, जिसके लिए आपको पर डे प्रैक्टिस करनी होगी। जी हाँ दोस्तों, अभी भी आपके पास एक महीने का लगभग समय है और कुछ लोगों तो स्टार्ट भी हो चुका है। तो आप लोग क्या कीजिए, अभी से ही सुबह शाम एटलीस्ट जितना बार आपको मतलब टाइम मिल सके आप उतनी बार कोशिश कीजिए सांस को ऊपर नीचे भरने के और चेस्ट को फुलाने की। क्या है, आपको प्रैक्टिस मेक मैन परफेक्ट कहावत कही गई है, तो उस हिसाब पे आप भी इस बात पर ध्यान दीजिएगा कि आप जितनी प्रैक्टिस करेंगे चेस्ट को फुलाने की, उतना आप क्या है उसके सामने एग्जामिनर के सामने जब आपका मेजरमेंट होगा फिजिकल, उस समय आप अच्छे से आराम से आसानी से फुला सकेंगे। तो आप उस हिसाब से प्रैक्टिस कीजिए कि कैसे भी आपका फाइव सेंटीमीटर का जो है फुलाव आना ज़रूरी है। अब बात करते हैं शेड्यूल ट्रिप्स की, तो आपको पता है इसमें 162 सेंटीमीटर चाहिए, यहाँ पर भी 5 सेंटीमीटर बट यहाँ पे 76 और 81 का वो हो जाता है। तो ये तो कैटेगरी वाइज है, इसमें आपको नहीं, बस आपको ये ध्यान देना है कि आपको चेस्ट में फुलाव जो है 5 सेंटीमीटर का है, चाहे वो किसी भी कैटेगरी से क्यों ना हो, तो वो इशू नहीं है यहाँ पे। अब एज रिलेक्शन के बारे में तो आपको पता ही है, 162 सेंटीमीटर, यहाँ 77 और 82 सेंटीमीटर है। अब बात कर लेते हैं फीमेल कैंडिडेट्स के, क्योंकि फीमेल कैंडिडेट्स ने भी इस फॉर्म को भरा है। तो ये मैंने अभी तक जो बताया आपको वो मेल कैंडिडेट्स के थे। तो फीमेल के लिए देखिए क्या है, सिर्फ और सिर्फ हाइट है। जी हाँ दोस्तों, इनके लिए सिर्फ और सिर्फ हाइट है, जिस पे भी इनको ध्यान ज़्यादा ज़रूरत तो नहीं होगी, क्योंकि आपने जब फॉर्म भरा होगा आप सभी इतने समझदार हैं और इतने इंटेलिजेंट हैं कि ऑलरेडी फॉर्म भरने से पहले उसी कंडीशंस को ज़रूर पढ़ते हैं। तो जितने भी लेडीज़ ने इस फॉर्म को भरा होगा ऑलरेडी उन्होंने हाइट को चेक किया होगा कि हाँ उनकी हाइट अगर 155 सेंटीमीटर, शेड्यूल ट्राइब्स में अगर 150 है और एज रिलेक्शन में 150 के आसपास में है, तभी वो इस फॉर्म को भरे होंगे। तो महिलाओं के लिए तो फिजिकली में लगभग समझ लीजिए कि 99% तो फिक्स है कि उनमें कोई इशू नहीं आएगा। अगर आपका कुछ जैसे कि आपने फॉर्म में गलत लिखा है अपनी हाइट तो अलग केस हो जाता है, लेकिन अगर आपने ईमानदारी से अपनी हाइट कंडीशंस के हिसाब से अप्लाई किया है तो आपकी हाइट अगर ओके है तो और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी आपका अगर सही सलामत है, मतलब सब कुछ कागज़ पत्र आपका सही है, तो महिलाओं के लिए भी तो कोई दिक्कत नहीं, आराम से आपका पीएसटी जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो जाएगा और आपको आगे की तैयारी पे सिर्फ फोकस करना है। अपना समय ज़्यादा वेस्ट मत कीजिए, सिर्फ और सिर्फ अपने फिजिकल और इस पे डॉक्यूमेंट पे ध्यान दे लीजिए कि सारे डॉक्यूमेंट्स आपके पास प्रॉपर हैं और सही कंडीशंस में हैं, क्योंकि कुछ क्या है हम लोग कभी-कभी ओवर कॉन्फिडेंस में रहते हैं, कुछ डेट्स वगैरह जैसे नॉन क्रिमिनल के डेट्स होते हैं कभी-कभी निकल जाते हैं और हमें ध्यान नहीं देते, तो वही कास्ट सर्टिफिकेट के जो डेट्स होते हैं उस पर ज़्यादा फोकस कर लीजिएगा। आधार कार्ड में अपना नाम चेक कर लीजिएगा, स्कूल के मार्कशीट में अपना डेट ऑफ बर्थ जो अपने फॉर्म में लिखा है, ये सबको क्या है आपको एक बार चेक करना है। जी हाँ, माना ये काम थोड़ा बोरिंग है क्योंकि आप लोग को लगता है कि नहीं सब ओके ही है, बट ये क्या है क्रॉस चेकिंग कर लेने से क्या है आपकी जो है हंड्रेड परसेंट क्या है ना एक्यूरेसी हो जाती है कि हाँ हम सब परफेक्ट हैं, उसके बाद हम जा रहे हैं एग्जामिनर के पास।
पीएसटी के लिए। तो इस प्रकार दोस्तों आप जो है आसानी से पीएसटी और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कंप्लीट कर सकते हैं। आसान से आप ज़्यादा दिमाग पे प्रेशर ना डालिए, आराम से आप जो है पीएसटी और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आपका हो जाएगा क्लियर हंड्रेड एंड वन परसेंट। आपको जिस तरह मैंने बताया सिर्फ और सिर्फ आपको क्या फोकस करना है, चेस्ट को फुलाने की फोकस करना है। फाइव सेंटीमीटर का फुलाव होना चाहिए चेस्ट में और आपके जो कागज़ पत्र हैं उनको एक बार अच्छे से चेक कर लीजिएगा, सब कुछ प्रॉपर और सही तरीके में है बस। उसके बाद जो है आप आसानी से पीएसटी पार कर लेंगे। और भी अगर आपको कुछ डिटेल्स में जानकारी चाहिए तो आपको वीडियो के नीचे कमेंट कीजिए, हम आपको पर्सनली कॉन्टैक्ट करके या फिर आपको मैसेज करके हम बता सकते हैं। और अगर वीडियो पे दोस्तों आपको पसंद आया हो तो आप इसको लाइक जरूर कीजिएगा और दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। और चैनल पर अगर आप पहली बार विजिट करते हैं दोस्तों तो स्मार्ट के चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। स्मार्ट के चैनल पर आपको सरकारी नौकरी से संबंधित हर प्रकार की जानकारी मिल जाएगी। थैंक यू सो मच दोस्तों।